लगातार हिमाचल में नशा बढ़ रहा है और सरकार ने बहुत अच्छा निर्णय लिया कि आदर्श नशा निवारण केंद्र जो है स्थापित किया जाएगा। लेकिन अभी जो प्रदेश में जो नशा निवारण केंद्र चल रहे हैं, ये जानने की ज़रूरत है कि वास्तव में वो कितने सार्थक है। तो ये भी सरकार ने बहुत अच्छा आ, काम किया है। और एक मैं बधाई देना चाहता हूँ जो बेसहारा पशुओं की समस्या के निदान के लिए स्टेट लेवल टास्क फोर्स बनाई। अध्यक्ष सभापति महोदय, मैं ये कहना चाहता हूँ कि जब मैं विधायक बना, मैंने काफ़ी समय से मैं देखता था कि जो बेसहारा पशु है सड़कों में विचरते हैं और आ, कई जगह पे हमारे जो बागवान हैं उन्होंने फ़सलें पेड़ लगाना छोड़ दिया था। मैंने निर्णय लिया और सैंज में हमने जो है गौशाला का निर्माण किया जो लगभग बनकर तैयार है। और मैं सरकार को इस बात की भी बधाई देना चाहता हूँ कि 700 प्रति गौवंश से बढ़ाकर जो है राशि जो है बारह सौ जो है की, की है। बाकी मनरेगा कामगारों की दिहाड़ी बढ़ाई, मानदेय बढ़ाई, ये सारी बातें यहाँ हुई। एक बात मैं ज़रूर कहना चाहता हूँ, मैं काफ़ी देर से हमारे जो विपक्ष के साथी हैं, हमारे जो माननीय विधायक हैं, मैं उनके प्रवचन सुन रहा था और बजट पे चर्चा कम हो रही थी और चर्चा इस तरह से बात हो रही थी जैसे लोकसभा के चुनाव आ रहे हैं, कोई जो है पब्लिक स्पीच हो रही। हम भी जानते हैं कि लोकसभा के चुनाव आ रहे हैं। अब आपने बात कही गारंटियों की, हम भी आपसे पूछना चाहते हैं कि जो लोकसभा चुनाव से पूर्व जो आपका संकल्प पत्र था उसका क्या हुआ? संकल्प पत्र में कहा गया था कि दो करोड़ हर साल रोज़गार मिलेंगे, तो कायदे से कितने रोज़गार होने चाहिए? वो रोज़गार कहाँ गए? उल्टा जो है हज़ारों युवाओं की छटनी होगी इस देश में। हम ये पूछना चाहते हैं कि काला धन लाने की बात हुई थी, हर खाते में पंद्रह लाख देने की बात हुई थी, कहाँ गया आपका संकल्प? आप उस पर भी सोचिए ना, उस पर कोई चर्चा नहीं हो रही। सभापति महोदय, अगर आपके घर शीशे के हैं तो दूसरे के घर में पत्थर फेंकने से पहले सोचिए कि आपको आपको भी जवाब देना पड़ेगा इस देश की जनता को, क्योंकि कोई भी संकल्प पत्र में किसानों की आय दुगनी करने की बात हुई थी तो क्यों किसान आंदोलन कर रहे हैं? और पिछली बार भी जब जब किसानों का आंदोलन चल रहा था, एक कानून इस देश में आया था किसानों के खिलाफ, एक काला कानून आया था, हजार कितने किसानों ने अपनी आहुति दी और उस वक्त हिमाचल में उपचुनाव हुए, उन उपचुनाव में कांग्रेस पार्टी जीती, दस दिन के अंदर अंदर जो है वो काला कानून वापस आया। आज भी जो किसान जो है दिल्ली की तरफ़ पलायन कर रहे हैं। सभापति महोदय, आप जानते हैं कि प्रदेश में बहुत बड़ी विपदा आई, हमारा हमारा हज़ारों करोड़ का नुकसान हुआ और हिमाचल लगभग एक दशक पीछे चला गया। ज़रूरत इस बात की थी कि जो प्रभावित परिवार है उनकी मदद की जा सके, पुनर्निर्माण का काम किया जा सके और जो ये परिस्थिति आई, जो ये आपदा आई, शायद हम सब लोग, लोगों ने अपने जीवन में ऐसा मंजर पहले कभी नहीं देखा। तमाम कई जगह पे सड़कें हमारी टूट गई थी, पुल बह गए थे, मकान ध्वस्त हो गए थे, लेकिन ऐसी विषम परिस्थितियों में भी सरकार ने बहुत अच्छा काम किया। किसी भी सरकार का आकलन विषम परिस्थितियों में होता है। जब सामान्य परिस्थिति हो तो प्रशासन और शासन चलता है। ऐसी परिस्थिति में जबकि लगातार प्रदेश में लगातार बारिश हो रही थी, भयानक बारिश हो रही थी, नुकसान हो रहा था, सरकार ने मोर्चा संभाला। और मैं सेब बहुल क्षेत्र से आता हूँ और बागवानों की सबसे बड़ी चिंता थी कि सेब को मार्केट तक कैसे पहुँचाया जाए। आप लोग, आप जानते हैं उपसभापति महोदय, सेब हमारी आर्थिकी का आधार है। हमारी जो है सात से आठ हजार करोड़ की जो अर्थव्यवस्था है वो बागवानी पे निर्भर है। उस पे आ रहा हूँ। सरकार ने जो है मजबूत निर्णय लिए। मेरे साथी भी बैठे हैं जो चौपाल से विधायक हैं। हर सड़क खुली और कोई ये नहीं कह सकता कि उस आपदा के दौर में हमारी एक भी सेब की पेटी जो है घर में रही हो, पूरा का पूरा सेब जो है मार्केट पे पहुँचा। ये बहुत बड़ी बात है। और जो जिन लोगों के मकान क्षतिग्रस्त हो गए थे, उस रिलीफ मैनुअल को सरकार ने बदला। पहले जो राशि सात हजार की थी, जिन, जिनका आंशिक रूप से मकान नष्ट हुआ, उसे बढ़ाकर एक लाख किया। और जिनके मकान पूर्णतया नष्ट हुए उस राशि को बढ़ाकर एक लाख तीस हजार से जो है सात लाख किया गया। और ये पैसा जो है प्रभावित परिवारों तक जो है पहुंचा।
हम जानते हैं कि अगर इतनी बड़ी आपदा नहीं आती तो शायद जितना पैसा पुनर्निर्माण निर्माण या रेस्टोरेशन में खर्च किया जा रहा है, हम विकास के कामों को आगे बढ़ा सकते हैं। उसके बावजूद भी सरकार ने अच्छा काम किया। और एक बात मैं यहाँ कहना चाहता हूँ कि जो हिमाचल पे आपदा आई, दूसरे प्रदेशों पे भी आई, चाहे उत्तराखंड में आई हो या हमारे पूर्वोत्तर जो राज्य है वहाँ भी आई हो, उनकी मदद हुई। हमने विधानसभा में भी ये बात कही कि जो आपदा आई है सब पे आई है, ये किसी विशेष विचारधारा के व्यक्ति पे नहीं आई, लेकिन जो केंद्र से हमें मदद मिलनी चाहिए थी वो हमें नहीं मिली। ये बात सही है। मेरे प्रतिपक्ष के साथी कह रहे हैं कि केंद्र से मदद मिली है। अब वो जो मदद मिली है, क्या वो आपदा के लिए मिली है? क्योंकि केंद्र नीति योजनाएँ बहुत है, उसमें वो पैसा आया। अब इस पे बहस चल रही है। हम कह रहे हैं हमें जो मदद मिली वो ऊँट के मुँह में जीरे के बराबर है, लेकिन हमारे साथी कहते हैं कि मदद मिली है, तो इसका पटक्षेप होना चाहिए। सभापति महोदय, मैं मांग करता हूँ कि जो है श्वेत पत्र लेके आए, व्हाइट पेपर लेके आए, ताकि पता लगे कि कितनी मदद हुई। नहीं तो ये बहस जो है इसी तरह से आगे चलती रहेगी। और जो ये बजट है ये बिल्कुल सर्वजन हितकारी है, समाज के सभी वर्गों का ख्याल रखा गया है, सभी को कुछ ना कुछ दिया गया है। मैं लंबी चर्चा नहीं करना चाहता क्योंकि मुझसे पूर्व बहुत सारे हमारे साथियों ने, जो सत्ता पक्ष के हमारे विधायक हैं, माननीय विधायक हैं, उन्होंने इस पे बात कही। बजट में युवा हो, बुजुर्ग हो, महिलाएँ हो, किसानों का ख्याल रखा गया और किसानों के लिए, बागवानों के लिए तो सबसे बड़ी सौगात लेकर जो है ये सरकार आई। बरसों से मांग थी कि सेब वेट के हिसाब से बिकना चाहिए, बरसों से ये मांग थी कि यूनिवर्सल कार्टन आना चाहिए। और मैं बधाई देना चाहता हूँ सरकार को, इस बजट में घोषणा हुई है और बरसों से जो किसान और बागवानों की मांग थी यूनिवर्सल कार्टन की, वो पूरी हुई है। और निश्चित तौर पे इसका जो फायदा है वो हमारे किसान और बागवानों को हो, होगा। हॉर्टिकल्चर टूरिज्म की बात कहेगी, देखिए हमारी अर्थव्यवस्था के दो आधार हैं, हमारा हॉर्टिकल्चर और हमारा टूरिज्म। और अच्छा है कि बजट में जो है इसे जो है शामिल किया गया है।
सभापति महोदय, अभी टूरिज्म को बढ़ाने के लिए जो है 16 प्रस्तावित जो हेलीपोर्ट है, क्योंकि हमें मालूम है कि सड़क बनाना बहुत महँगा पड़ता है। अगर हेलीपोर्ट की सुविधा होगी तो ज़्यादा से ज़्यादा हमारे जो पर्यटक हैं वो हमारे प्रदेश में आएँगे। तो 16 जो क्षेत्र प्रस्तावित है, मुझे उम्मीद है कि आने वाले समय में मेरा जो चुनाव क्षेत्र है वहाँ जो नारकंडा है, बहुत खूबसूरत पर्यटन स्थल है, उसे भी जो है इसमें शामिल किया गया। और पिछली बार पिछली बार हम नशे को लेकर संकल्प पत्र लेकर आए थे। इस वक्त मैंने एक बात कही थी कि यहाँ चर्चा होती है कि ठीक है, हमने तरक्की की, स्कूल, कॉलेज, बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन बन रहे हैं, आगे भी बनेंगे, लेकिन मैंने एक बात उस समय कही थी कि हमें युवा पीढ़ी को बनाने की बचाने की ज़रूरत है, क्योंकि लगातार हिमाचल में नशा बढ़ रहा है। तो हम संकल्प पत्र लेके आए और सरकार ने बहुत अच्छा निर्णय लिया कि आदर्श नशा निवारण केंद्र जो है स्थापित किया जाएगा। लेकिन अभी जो प्रदेश में जो नशा निवारण केंद्र चल रहे हैं, ये जानने की ज़रूरत है कि वास्तव में वो कितने सार्थक है। तो ये भी सरकार ने बहुत अच्छा आ, काम किया है। और एक मैं बधाई देना चाहता हूँ जो बेसहारा पशुओं की समस्या के निदान के लिए स्टेट लेवल टास्क फोर्स बनाई। अध्यक्ष सभापति महोदय, मैं ये कहना चाहता हूँ कि जब मैं विधायक बना, मैंने काफ़ी समय से मैं देखता था कि जो बेसहारा पशु है सड़कों में विचरते हैं और आ, कई जगह पे हमारे जो बागवान हैं उन्होंने फसलें पेड़ लगाना छोड़ दिया था। मैंने निर्णय लिया और सैंज में हमने जो है गौशाला का निर्माण किया जो लगभग बनकर तैयार है। और मैं सरकार को इस बात की भी बधाई देना चाहता हूँ कि 700 प्रति गौवंश से बढ़ाकर जो है राशि जो है बारह सौ जो है की, की है। बाकी मनरेगा कामगारों की दिहाड़ी बढ़ाई, मानदेय बढ़ाई, ये सारी बातें यहाँ हुई। एक बात मैं ज़रूर कहना चाहता हूँ, मैं काफ़ी देर से हमारे जो विपक्ष के साथी हैं, हमारे जो माननीय विधायक हैं, मैं उनके प्रवचन सुन रहा था और बजट पे चर्चा कम हो रही थी और चर्चा इस तरह से बात हो रही थी जैसे लोकसभा के चुनाव आ रहे हैं, कोई जो है पब्लिक स्पीच हो रही। हम भी जानते हैं कि लोकसभा के चुनाव आ रहे हैं। अब आपने बात कही गारंटियों की, हम भी आपसे पूछना चाहते हैं कि जो लोकसभा चुनाव से पूर्व जो आपका संकल्प पत्र था उसका क्या हुआ?
संकल्प पत्र में कहा गया था कि दो करोड़ हर साल रोज़गार मिलेंगे तो कायदे से कितने रोज़गार होने चाहिए? वो रोज़गार कहाँ गए? उल्टा जो है हज़ारों युवाओं की छटनी होगी इस देश में। हम ये पूछना चाहते हैं कि काला धन लाने की बात हुई थी, हर खाते में पंद्रह लाख देने की बात हुई थी, कहाँ गया आपका संकल्प? आप उस पर भी सोचिए ना, उस पर कोई चर्चा नहीं हो रही। सभापति महोदय, अगर आपके घर शीशे के हैं तो दूसरे के घर में पत्थर फेंकने से पहले सोचिए कि आपको आपको भी जवाब देना पड़ेगा इस देश की जनता को, क्योंकि कोई भी संकल्प पत्र में किसानों की आय दुगनी करने की बात हुई थी तो क्यों किसान आंदोलन कर रहे हैं? और पिछली बार भी जब जब किसानों का आंदोलन चल रहा था, एक कानून इस देश में आया था किसानों के खिलाफ, एक काला कानून आया था, हजार कितने किसानों ने अपनी आहुति दी, और उस वक्त हिमाचल में उपचुनाव हुए, उन उपचुनाव में कांग्रेस पार्टी जीती, दस दिन के अंदर अंदर जो है वो काला कानून वापस आया। आज भी जो किसान जो है दिल्ली की तरफ़ पलायन कर रहे हैं किसानों पे। जी जी धन्यवाद। <laughs> Thank you. आज भी किसानों को प्रताड़ित किया जा रहा है। तो मैं ये कहना चाहता हूं कि सभापति महोदय, हमें ये सोचना है इस सदन में कि जितना नुकसान हमारा यहाँ हुआ है प्रदेश, इसे हमें किस तरह से जो है इस नुकसान से हमें पार पाना है। और अभी यहाँ चर्चा हो रही, आज राम का नाम बार बार आ रहा है, हम भी श्री राम की जय करते हैं, और आज बजट में क्यों भगवान राम का नाम आ रहा है, मुझे बड़ी हैरानी। अब कोई ऐसा व्यक्ति नहीं जिसकी आस्था राम में ना हो। और मैं यहाँ यह भी कहना चाहता हूँ कि वो किसी व्यक्ति, किसी पार्टी के भगवान नहीं, सबकी आस्था है। और अगर उस मंदिर, मस्जिद में मंदिर के ताले खुलवाए तो राजीव गांधी जी ने खुलवाए थे। अगर गर्भगृह में मूर्ति स्थापित की वो राजीव गांधी जी के वक्त में हुई। ये ठीक है, मंदिर का निर्माण हो रहा है, हम सबको खुशी है, लेकिन आज बजट की बात थी, यहाँ राम को लाने की, भगवान राम को लाने की जो है कोई जरूरत नहीं थी। और मैं एक बात कहना चाहता हूँ, आज आज लोकतंत्र खतरे में। क्या हुआ चंडीगढ़ में? आज सुप्रीम कोर्ट को आना पड़ा कि किस तरह से हेराफेरी हुई। देखिए, लोकतंत्र तभी मजबूत होगा अगर पक्ष अगर पक्ष और विपक्ष मिलकर काम करे। लेकिन आज क्या हो रहा है देश में, क्या हो रहा है? जो आपका विरोध कर रहे हैं उनके पीछे ईडी लगा दी जाती, उनके पीछे सीबीआई लगा दी जाती। क्यों हो रहा है कि आप लोकतंत्र को दबाने का प्रयास कर रहे हैं।
ये तो समय की बात है। आज ठीक है, आप सत्ता में, आप हर हथकंडा इस्तेमाल करें कि आप लोकसभा का चुनाव जीतो। अंतिम फैसला तो जनता ने करना है। लेकिन लेकिन मेरा ये मानना है कि राजनीति में परिस्थितियाँ बदलती है। एक समय था, आप तो आज 400 की बात करें कि हम तो 400 सीटें जीते हैं, आपकी दो रह गई थी। ये तो परिस्थितियाँ हैं और लोकतंत्र में परिस्थितियाँ बदलती है। अंतिम फैसला जो है जनता का होता है। मैं कोई लंबी चौड़ी बात नहीं कहना चाहता। मैं इस बजट का जो है स्वागत करता हूं, समर्थन करता हूं और ये उम्मीद करता हूं कि केंद्र से जो हमें मदद मिलनी चाहिए उसके लिए हमारे विपक्ष के जो साथी हैं वो भी मदद करें।